जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, आज आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित Class 8, 9 और 11 के छात्रों के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है, जिसे मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपसे छात्रों तक पहुंचाने का कोशिश करूंगा। साथ ही साथ बताऊंगा कि Class 8, 9 और 11 के जो छात्र फेल हो गए हैं तो उसका कंपार्टमेंटल और सप्लीमेंट्री का एग्जाम होगा या फिर नहीं, या फिर उसके ओएमआर सीट का रीचेकिंग होगा या फिर नहीं। और वहीं पर जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र फेल हुए हैं तो उनके कंपार्टमेंटल और सप्लीमेंट्री के एग्जाम का फॉर्म कब तक भराएगा, और साथ ही साथ जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट में पास हो चुके हैं तो उन सभी छात्रों का ओरिजिनल सर्टिफिकेट यानी कि मार्कशीट है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट है इत्यादि इत्यादि उसके स्कूल और कॉलेज में कब तक आएगा इत्यादि इत्यादि मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपसे छात्रों को बहुत ही अच्छे ढंग से बताऊंगा। इसीलिए आपसे छात्र हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज आपसे छात्रों का जो महत्वपूर्ण अपडेट है इसे हम लोग देखें तो आप लोग यहां पर स्क्रीन में देख रहे हैं जिसमें दिया गया है कि जैक ने जारी किया ग्यारहवीं का रिजल्ट 98.15% पास। जी हां दोस्तों, कल आपसी Jharkhand बोर्ड के क्लास 11 के साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2023 का रिजल्ट घोषित कर दिया गया, जिसमें पूरे Jharkhand के चौबीसों जिलों से 98.15% परीक्षार्थी सफल हुए हैं। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ प्रमुख संवाददाता रांची, यानी कि यह जो अपडेट है रांची से प्रभात खबर समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने ग्यारहवीं बोर्ड का रिजल्ट मंगलवार को जारी कर दिया। मंगलवार कल था और कल ही आपसी छात्रों के रिजल्ट को घोषित किया गया है। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि ग्यारहवीं में 98.15% विद्यार्थी सफल रहे। हम लोग देख रहे हैं टोटल जो है 98.15% छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने सफलता के झंडे गाड़े हैं। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि रिजल्ट जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने जारी किया। आप लोग यहां पर देख रहे हैं डॉक्टर अनिल कुमार महतो हैं जो Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष हैं, और वहीं पर ये महीप कुमार सिंह है जो Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के सचिव हैं, और इन दोनों ने ऑनलाइन माध्यम से आपके रिजल्ट को कल घोषित किया। इसके दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल मिलाकर के तीन लाख अठहत्तर हजार तीन सौ छिहत्तर विद्यार्थियों ने आवेदन जमा किया था, यानी कि रजिस्ट्रेशन करने वाले छात्रों की संख्या जो इतनी थी। आगे इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षा में कुल मिलाकर के तीन लाख अड़सठ हजार चार सौ दो परीक्षार्थी शामिल हुए, यानी कि रजिस्ट्रेशन इतने छात्रों ने किया था लेकिन परीक्षा देने वाले इतने थे। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जिसमें तीन लाख इकसठ हजार छह सौ पंद्रह सफल रहे, यानी कि बहुत सारे छात्र छात्राओं ने सफलता हासिल किया है। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि विद्यार्थियों की सफलता का प्रतिशत 98.15% रहा, यानी कि बहुत कम ही छात्र फेल हुए हैं। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे इसमें लिखा हुआ है कि ग्यारहवीं बोर्ड की परीक्षा इस अप्रैल में हुई थी, यानी कि आपका जो एग्जाम है अप्रैल 2023 में हुआ था। और इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आगे इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षार्थी अपना रिजल्ट जैक की वेबसाइट W W W dot jac.
रिजल्ट डॉट कॉम पर देख सकते हैं और आप लोगों ने देख भी लिया होगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जिलावार रिजल्ट में कोडरमा का रिजल्ट सबसे बेहतर रहा, यानी कि झारखंड के चौबीसों जिलों में कोडरमा जिला का जो रिजल्ट है वो सबसे बेहतरीन रहा। और वहां पर सिर्फ इसी का नहीं बल्कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट Class 8 और 9 का भी रिजल्ट है बहुत ही बेहतरीन रहा था और पूरे राज्य में कोडरमा जिला टॉप पर रहा है। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि कोडरमा के 99.4545% विद्यार्थी सफल रहे, यानी कि बहुत कम ही छात्र छात्राएं हैं कोडरमा का जो फेल हुए हैं और ये सारा चीज वहां के डीसी के कारण हो रहा है। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि राज्य में पश्चिमी सिंहभूम का रिजल्ट सबसे कम रहा और पश्चिमी सिंहभूम का रिजल्ट ninety ninety four point four two percent विद्यार्थी सफल रहे, यानी कि वहां भी बहुत कम ही फेल हुए हैं, लेकिन सबसे खराब रिजल्ट वहां का रहा। इसके बाद आगे इसमें दिया गया है कि 8वीं से 11वीं तक का रिजल्ट जारी, यानी कि आपसे झारखंड बोर्ड के Class 8 से लेकर के 12 तक के जितने भी छात्र थे जिनको अपने बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार था, तो आपके रिजल्ट को झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने जारी कर दिया और आप लोगों को पता भी चल गया कि कौन फर्स्ट किया, कौन सेकंड किया, कौन थर्ड किया और किसका रिजल्ट मार्जिनल आया। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है कि स्क्रूटनी के लिए 21 तक जमा होगा आवेदन, यानी कि जितने भी मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र हैं जो अपने रिजल्ट से असंतुष्ट हैं तो वे लोग 21 जून तक झारखंड एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट www.jac.jharkhand.gov.in के माध्यम से ऑनलाइन जो है रीचेकिंग के लिए आवेदन भर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग एक कॉपी को रीचेक कराएंगे तो मैट्रिक के छात्रों का 450 रुपया लगेगा और वहीं पर इंटरमीडिएट के लिए 750 रुपया लगेगा, यानी कि आप लोगों का जो कॉपी रीचेकिंग का खर्चा है वो बहुत ज्यादा रखा गया है। इसका दोस्तों आप लोगों का जो कॉपी रीचेकिंग होगा तो इसमें जो आपका सिर्फ और सिर्फ उत्तर पुस्तिका को ही जांचा जाएगा, आपका जो ओएमआर सीट है या फिर इंटरनल असेसमेंट वाला है तो उसका रीचेक नहीं किया जाएगा। इसका दोस्तों आप लोग जितने भी Class 8, 9 और 11 में फेल हुए हैं तो Class 8 के छात्रों के लिए स्पेशल एग्जाम होगा जो जो फेल हुए हैं उसके लिए, और वहीं पर जो Class 9 और 11 के छात्र हैं जो फेल हो गए, मार्जिनल हो गया है, तो उसके लिए स्पेशल एग्जाम नहीं होगा, उसका सप्लीमेंट्री और कंपार्टमेंटल एग्जाम नहीं होगा। और अब जो है इन सभी छात्र छात्राओं को एक साल जो है उसी क्लास में रहना होगा और फिर से 2024 में उसको बोर्ड एग्जाम लिखना होगा। और दोस्तों वहीं पर जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट में फेल हुए हैं तो उन लोगों के लिए सप्लीमेंट्री और कंपार्टमेंटल का एग्जाम होगा और उसके लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया जो है इस महीने के अंत में या फिर जुलाई में होगा और उसका एग्जाम जो जुलाई के अंत में या फिर अगस्त में हो जाएगा। और दोस्तों वहीं पर जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पास हो चुके छात्र हैं तो आप लोगों का जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, यानी कि ओरिजिनल पंजीयन रसीद है, ओरिजिनल मार्कशीट है, ओरिजिनल एडमिट कार्ड है, ओरिजिनल माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, ओरिजिनल प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, तो ये सारा सर्टिफिकेट आप लोगों का जो है एक सप्ताह के आसपास में आपके स्कूल और कॉलेज में आ जाएगा, जिसका प्रयोग आप लोग कॉलेज में एडमिशन के लिए करेंगे। और वहीं पर आपका जो मूल प्रमाण पत्र है वो लगभग लगभग छह महीने या फिर एक साल के बाद आता है, जिसका प्रयोग आप लोग नौकरी इत्यादि में करेंगे। तो दोस्तों, इस तरह से आज आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित Class 8, 9 और 11 के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2023 के रिजल्ट से संबंधित एक अपडेट के साथ साथ मेरे तरफ से बहुत सारी जानकारियां थी। और ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं, वीवीआई प्रश्नों का उत्तर होता है, मॉडल प्रश्न पत्र का सोल्यूशन हो या फिर किसी तरह का गाइडलाइन है, तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपसे छात्रों तक भेजता रहता हूं। इसीलिए आपसे छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों, फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand, thank you, best of luck, धन्यवाद।